हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है टारगेटपुर में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे झारखंड जीके का 40 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को। जितने भी प्रश्न हैं आगामी JSSC के सभी एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। यदि आप लोग इस चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें। तो यदि आप लोग टारगेटपुर एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए तो जरूर डाउनलोड कर लें। इस एप्लीकेशन में JSSC के सभी वैकेंसी के लिए खोरठा का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। जैसे Jssc CGL हो, Jssc CGL टेक्निकल हो, एक्साइज कांस्टेबल हो, एलडीसी हो, नगर पालिका का पोस्ट हो, यानी सभी वैकेंसी का वीडियो लेक्चर इस एप्लीकेशन में उपलब्ध है। साथ ही अभी फिलहाल Jssc CGL का दो टेस्ट सीरीज चल रहा है। खोरठा भाषा में दो टेस्ट सीरीज है, एक चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज है और एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है। चैप्टर वाइज में आपको हर एक चैप्टर का एमसीक्यू मिलेगा और हर एक चैप्टर में 40, 50, 60 एमसीक्यू है। यदि आप लोग चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज कर लेते हैं तो Jssc cgl khortha भाषा का कंप्लीट एमसीक्यू कवर हो जाएगा। दूसरा टेस्ट है फुल लेंथ टेस्ट सीरीज, इसमें आपको 15 टेस्ट मिलेगा 100 क्वेश्चन करके। इसके अलावा Jssc CGL का जो पेपर थ्री है, पेपर थ्री का 30 प्रैक्टिस सेट आप सभी को मिलेगा। 30 प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ मिलेगा और टेस्ट का लिंक भी दिया जाएगा। इसके अलावा यदि केवल आपको झारखंड का टेस्ट देना हो तो झारखंड का टेस्ट उपलब्ध है। 40 क्वेश्चन का टेस्ट मिलेगा, इसमें कुल 20 टेस्ट मिलेगा, यानी कि 800 एमसीक्यू Jssc CGL के लिए बनाया गया है। झारखंड जीके का नोट्स और कंप्यूटर का भी नोट्स इसमें उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप कर सकते हैं, बहुत ही ज़रूरी हो तभी कॉल कीजिएगा, 9142943957। देखिए पहला प्रश्न है, पलामू किले में अवस्थित नए किले का निर्माण किसने करवाया? तो सबसे पहले जानना होगा कि पलामू किला किस जिले में है। तो पलामू किला जो है लातेहार में है। कहाँ पर है? लातेहार में स्थित है। और पलामू किला को बनाया किसने? तो चेरोवंशी शासक, याद रखिएगा, चेरोवंशी शासक ने 1619 ईस्वी में बनाना प्रारंभ किया। पलामू किला में दो किला है। पहला देखिए पुराना किला, पुराना पुराना किला जो है प्रताप राय ने बनाया, प्रताप राय शाहजहां के समकालीन थे। और दूसरा जो किला है नया किला, नया किला को मेदिनी राय ने बनवाया और मेदिनी राय औरंगजेब के समकालीन थे। साथ ही याद रखिएगा पलामू किला में एक नागपुरी दरवाजा भी है। इस नागपुरी दरवाजा का जो ऊंचाई है 40 फीट है और चौड़ाई जो है 15 फीट है। बहुत ही आकर्षक का केंद्र है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए सेकंड है, निम्न में कौन एक आदिम जनजाति है? झारखंड में आप सभी को पता है कि 32 प्रकार की जनजातियां पाई जाती है। 32 में जो सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है संथाल जनजाति है और 32 में 8 जो है आदिम जनजातियां हैं। तो आठों का नाम आप सभी को याद रखना होगा। देखिए एक है बिरहोर, उसके बाद देखिए कोरवा, उसके बाद यसुर, उसके बाद देखिए पहरिया, उसके बाद सोरिया पहड़िया, माल पहड़िया, बिरजिया और सबर, बिरजिया और सबर। तो यहाँ पर देखिए सबर जो है एक आदिम जनजाति है। सबर क्या है? एक आदिम जनजाति है। देखिए थ्री में कोरा जनजाति का वधु मूल्य का क्या नाम है? तो वधु मूल्य से क्वेश्चन पूछा जाता है, वधु मूल्य हो गया, युवा गृह हो गया, तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कोरा जनजाति में वधु मूल्य को पोन कहते हैं, याद रखिएगा क्या कहते हैं? पोन। पोन जो है संथाल जनजाति में भी वधु मूल्य को पोन ही कहा जाता है। उसके बाद सोरिया पहाड़िया में भी पोन कहा जाता है, करमाली में भी सो, पोन कहा जाता है और माहली में भी पोन ही कहा जाता है। पोटे देखिए, पोटे सबर और कोल, सबर जनजाति और कोल जनजाति में पोटे। और डाली, डाली जो है किसान और पहर, किसान और पहरिया, याद रखिएगा किसान और पहरिया जनजाति में डाली कहा जाता है। और हरजी जो है बंजारा जनजाति में, हरजी जो है बंजारा जनजाति में कहा जाता है। अब देखिए फोर में, संथालों की भाषा संथाली का भाषा समूह निम्न में क्या है? आप सभी को पता है कि झारखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति संथाल है। तो संथाल लोग संथाली भाषा बोलते हैं और संथाली भाषा किस भाषा समूह से आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रो एशियाटिक। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा समूह। अगला देखिए, निम्न में किस जनजाति की बस्ती या निवास स्थान को टांडा कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बिरहोर। बिरहोर, बिरहोर जनजाति की बस्तियां जहां पर उन लोग निवास करता है उसे टांडा कहते हैं। देखिए सिक्स में, निम्न में कौन सी जनजाति को झारखंड की एक उपेक्षित जनजाति कहा जाता है? तो झारखंड की एक उपेक्षित जनजाति, देखिए इनमें से कौन हो जाएगा? बैगा। बैगा को झारखंड की एक उपेक्षित जनजाति कहा जाता है। और बैगा से एक और क्वेश्चन बनता है कि सामूहिक पंचायत को क्या कहा जाता है? बैगा जनजाति में जो सामूहिक पंचायत है उसे मुकदम कहा जाता है। याद रखिएगा, एक क्वेश्चन पूछा गया है, क्या हो जाएगा? मुकदम। अगला क्वेश्चन देखिए साथ में देखिए, झारखंड की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति संथाल है। कुल कितना प्रतिशत संथालों की जनसंख्या है? बत्तीस प्रकार की जनजातियों में सर्वाधिक जनसंख्या संथाल जन संथाल जनजाति का है। और यहाँ पर प्रतिशत में क्वेश्चन पूछा है तो कितना परसेंट हो जाएगा? थर्टी फाइव परसेंट जनसंख्या संथाल जनजाति की है। एट में अब देखिए, झारखंड औद्योगिक पार्क नीति का निर्माण कब किया गया? तो झारखंड औद्योगिक पार्क नीति जो बना दो हज़ार पंद्रह में बना। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछा गया। झारखंड औद्योगिक पार्क नीति कब बना? दो हज़ार पंद्रह में। नाइन में देखिए, झारखंड की पहली औद्योगिक नीति कब अधिसूचित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा एक मार्च दो हज़ार एक को। एक मार्च दो हज़ार एक को पहली औद्योगिक नीति अधिसूचित किया गया। देखिए दस में, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? यदि आप जेपीएससी का परीक्षा दे रहे हैं तो प्री में यहाँ से पाँच क्वेश्चन, कम से कम पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है और संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम से भी पाँच क्वेश्चन रहता है, दो क्वेश्चन रहता है अन्य भूमि संबंधी कानून से। तो यदि आप जेपीएससी का स्पेशल क्लास करना चाहते हैं तो टारगेटपुर एप्लीकेशन में क्लास जारी है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है वहाँ पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। देखिए छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? 1908 ईस्वी में। क्या हो जाएगा? 1908 ईस्वी। देखिए अगला क्वेश्चन है, उमराव सिंह और शेख भिखारी को रांची स्थित टैगोर हिल के पास 8 जनवरी अठारह सौ अंठावन को फांसी दिया गया था। इस स्थान को किस नाम से जाना जाता है? तो इस स्थान को देखिए टुंगरी फांसी के नाम से जाना जाता है। इसका आंसर हो जाएगा टुंगरी फांसी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सिंहभूम क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो सिंहभूम क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व राम सिंह और भगवान सिंह के नेतृत्व में शुरू हुआ था। याद रखिएगा, शुरू किसने किया? भगवान सिंह और राम सिंह ने। लेकिन पूरे सिंहभूम का जो नेतृत्व किया, इसका आंसर हो जाएगा राजा अर्जुन सिंह। क्या हो जाएगा? राजा अर्जुन सिंह। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड में कुल कितना प्रखंड है? छोटा क्वेश्चन है और इसमें बहुत लोग कंफ्यूज कर जाते हैं दो सौ चौंसठ और दो सौ तिरसठ में। तो इसका आंसर हो जाएगा दो सौ तिरसठ। वर्तमान में झारखंड में कुल कितना प्रखंड है? दो सौ तिरसठ प्रखंड है। देखिए, वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो का कर्म संख्या कितना है? तो कर्म संख्या इलेवन है। कितना है? इलेवन। एक कार्यवाहक विधानसभा अध्यक्ष भी रहे, तो उसको लेकर कुल ग्यारहवें नंबर पर रविंद्रनाथ महतो आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए पंद्रह में, रांची नगर निगम का स्थापना किस वर्ष किया गया? तो रांची नगर निगम का स्थापना उन्नीस सौ उनासी में किया गया। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन याद रखिएगा, उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में। सोलह में देखिए, देखिए ईचागढ़ से बौद्ध देवी तारा की मूर्ति प्राप्त हुई है। ईचागढ़ किस जिले में है? तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनता है कि बौद्ध देवी तारा देवी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? तो याद रखिएगा ईचागढ़ से। और ईचागढ़ कहाँ पर है? सरायकेला खरसावां। इसका आंसर हो जाएगा कौन से जिले में? सरायकेला खरसावां में। देखिए अगला क्वेश्चन, बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित कोल्हुआ पहाड़ झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो कोल्हुआ पहाड़ जो है याद रखना है चतरा में है। कहाँ है? चतरा जिले में स्थित है। देखिए अठारह में, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को किस नाम से जाना गया? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कुक्कुट कहा गया या तो कुक्कुट देश। याद रखना क्या कहा गया? कुक्कुट या तो कुक्कुट देश। मुरंड देखिए समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कहा गया। किक्कट प्रदेश देखिए ऋग्वेद में कहा गया। मुंडल जो है टॉलमी ने मुंडल कहा था। अगला क्वेश्चन देखिए, रामगढ़ राज्य की स्थापना किसने किया? तो रामगढ़ राज्य का स्थापना ये जो है बाघदेव सिंह ने किया। किसने किया? बाघदेव सिंह ने। बीस में देखिए, निम्न में कौन सा मंदिर भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है? तो इनमें से बताना है कि कौन सा मंदिर भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। तो इसका आंसर हो जाएगा वैद्यनाथ मंदिर। क्या हो जाएगा? वैद्यनाथ मंदिर। कहाँ पर है? देवघर जिला में। देवघर जिला में। छिन्नमस्तिका मंदिर रजरप्पा यानी कि रामगढ़ में है और दामोदर भैरवी के संगम, दामोदर नदी और भैड़ा नदी के संगम पर है। बासुकीनाथ मंदिर ये दुमका में है। दुमका का एक जगह जरमुंडी, वहीं पर बासुकीनाथ मंदिर है। और मोलिच्छा मंदिर ये जो है दुमका में, मोलिच्छा मंदिर ये है दुमका में है।
देखिए, किस जनजाति में अडंदी, ये जो अडंदी है विवाह संबंधी लोकगीत है, बहुत ही प्रचलित है, किस जनजाति में? तो इसका आंसर है मुंडा जनजाति में। क्या हो जाएगा? मुंडा जनजाति। 22 नंबर देखिए, कजली निम्न में क्या है? तो कजली देखिए बरसात में यानी कि वर्षा ऋतु में गाए जाने वाला एक लोकगीत है। आगे हम लोग देखते हैं 23 में, छऊ किस प्रकार का नृत्य है? छऊ देखिए, छऊ से क्वेश्चन पूछा जाता है, यदि नृत्य से क्वेश्चन पूछा गया तो बहुत हद तक संभावना है कि छऊ नृत्य के बारे में पूछा जाता है। तो छऊ जो है एक पुरुष प्रधान नृत्य है। किस प्रकार का नृत्य है? एक पुरुष प्रधान नृत्य है। अगला देखिए, ऐसे वाद्य यंत्र जिसे पीटकर बजाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो पीटकर बजाए जाने वाला जो वाद्य यंत्र है ताल वाद्य यंत्र है। क्या कहा जाता है? ताल वाद्य। देखिए अगला क्वेश्चन है, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को इनमें से कौन सा पर्व मनाया जाता है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। तो चैत्र माह शुक्ल पक्ष की तृतीया को सरहुल मनाया जाता है। क्या हो जाएगा इसका आंसर? सरहुल। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, जादू पटिया चित्रकला किस जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है? तो जादू पटिया चित्रकला जो है संथाल जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है। इसका आंसर हो जाएगा संथाल जनजाति। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस चित्रकला में सिक्की देवी का चित्रण मिलता है? तो इसका आंसर है कोहबर चित्रकला। क्या हो जाएगा? इसका आंसर है कोहबर चित्रकला में सिक्की देवी का चित्रण मिलता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के तहत संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बानबेवां संविधान संशोधन 2003। क्या हो जाएगा? बानबेवां संविधान संशोधन 2003 को संथाली भाषा आठवीं अनुसूची में शामिल हुआ। देखिए अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि में संथाली भाषा का जो प्रथम काव्य संग्रह है कुकमू किसने लिखा? तो संथाली भाषा का प्रथम काव्य संग्रह याद रखना है कुकमू है, जिसे बालकिशोर साहू ने लिखा। और कौन सा लिपि में? देवनागरी लिपि में। अगला क्वेश्चन देखिए, मुंडारी लोक कथाएं नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो मुंडारी लोक कथाएं नामक जो पुस्तक लिखा गया जगदीश त्रिगुनायत ने लिखा है। किसने लिखा है? जगदीश त्रिगुनायत। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा दो जिलों का सीमा अन्य राज्यों से नहीं लगता, यानी कि अन्य राज्यों के साथ इन दोनों जिलों का जो सीमा है साझा नहीं होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा खूंटी और लोहरदगा, दोनों एक लैंड लॉक जिला है, याद रखिएगा। खूंटी और लोहरदगा का सीमा अन्य राज्यों के साथ साझा नहीं होती है। देखिए निम्न में किस प्रकार के चट्टानों में झारखंड में लौह अयस्क प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा धारवाड़ क्रम के चट्टानों में। क्या हो जाएगा? धारवाड़ क्रम के चट्टानों में झारखंड में प्रचुर मात्रा में लौह अयस्क मिलता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस नदी को रामायण में सुमागधी भी कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सकरी नदी। क्या हो जाएगा? सकरी नदी। अगला क्वेश्चन देखिए, गौतम धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो गौतम धारा जलप्रपात जो है राढ़ू नदी, याद रखिएगा कौन सा नदी है? राढ़ू नदी पर स्थित है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, कावा गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो कावा गर्म जलकुंड जो है हजारीबाग में, हजारीबाग में सूर्य जलकुंड भी है जो भारत का सर्वाधिक गर्म जलकुंड है। अगला देखिए, झारखंड राज्य की वार्षिक वर्षा का अंतराल है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच, 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच। देखिए झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो झारखंड में मुख्यतः छः प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, याद रखिएगा कितने प्रकार की, छः प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। देखिए अगला क्वेश्चन है, वैसे वन जिसमें मनुष्यों के पशु चराने एवं लकड़ी काटने पर पूर्णतः प्रतिबंध हो उसे किस प्रकार के वन कहते हैं? तो उसे आरक्षित वन कहते हैं। क्या कहते हैं? आरक्षित वन। आप सभी को कमेंट करना है कि झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक आरक्षित वन है। चालीस में देखिए, और आज का अंतिम प्रश्न है, यदि अभी तक आप लोग वीडियो में बने हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करना नहीं भूलें। साथ ही टेलीग्राम में ऐड नहीं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम में अवश्य ऐड हो जाए। इंस्टाग्राम में यदि आप मुझे फॉलो नहीं किए तो इंस्टाग्राम में फॉलो जरूर कर लें, वहाँ पर डीएम कर सकते हैं। देखिए चालीस में झारखंड के कुल भूमि के कितने प्रतिशत भाग पर कृषि कार्य किए जाते हैं? ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री परसेंट। क्या हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री परसेंट भाग पर कृषि कार्य किए जाते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।